दोस्तों मैं रमनीक वेग आपके समक्षूं दोस्तों यहां मैं भै के बारे में कुछ बात करना चाहता हूँ अक्सर हम लोग भै के कारण अपना जीवन ही खराब कर देते हैं कभी बिमारी का भै कभी कोड केस का भै कभी कम पैसे होने का भै कभी आ सकती attachments का भै कि ये चीज़े हमसे छूट ना जाए पर याद रखिए कि भै जो है हमारा शत्रु है जो कुछ होना है वो तो होगा ही वो तो निश्चित है वो तै है तो आप अपना जीवन प्रतियक बल को भै की वज़े से क्यों खराब कर रहे हैं याद रखिए कि भगवान हमेशा आपके साथ है तो इसलिए डरने की कोई बात ही नहीं कहते हैं ना जब भगवान हमारे साथ है तो डरने की क्या बात है तो याद रखिए कि जो भी परस्थिती आएगी आप उससे बाहर निकल सकते हैं दुनिया में एक भी ऐसी परस्थिती नहीं है जिससे आप बाहर नहीं निकल सकते हैं मित्रों मेरे को भी कैंसर तीन बार हुआ जब अमरीका में मैं तीसरी बार गया इलाज कराने के लिए तो डॉक्टरों ने इलाज के बाद भी कहा कि हट से हट छे मेने की मेरे पास जिंदगी है पर आज मित्रों इस बात को पंदरा साल हो गए हैं और मैं पूरी तरह से स्वस्त हूँ तो जब भी आपके अंदर भै पैदा हो याद रखें कि प्रबू हमेशा आपके साथ है अपने जीवन में इतना उच्छा लाईए इतना जीवन को उच्छा से भर दीजिए कि भै की कोई जगा ही ना हो खूमिये फिरिये मित्रों के पास जाएए पिक्चर देखिये मौल जाएए छुटियों में इदर उदर घूमें अपने जीवन को उच्छा से भर दीजिए कि वहाँ भै नाम की चीज़ पैदा ही ना हो सके अच्छा दोस्तों मैं चलता हूँ मेरा आप सब को समस्कार